digi4tech YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। आज 346 नंबर का टेक न्यूज में आपको बताऊंगा। सबसे पहले इस चैनल को आपको क्या करना है, सब्सक्राइब करना है। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन दबाइए, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कीजिए। इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल के साथ शेयर कीजिए और आपको लाइक भी करना है। आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं, सभी सोशल नेटवर्किंग वेबसाइट्स पे मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। लेनोवो का तीन जो है क्या बोलना चाहिए, टैबलेट बोला जाए या फिर लैपटॉप बोला जाए, मिक्स वेरिएंट वो लॉन्च हो चुका है और इसका प्राइस रेंज जाता है बाईस हजार से लेके बत्तीस हजार तक का। तो ये एक ओके ओके टाइप का चीज है। इसका एक प्लस पॉइंट यही है कि ये टच स्क्रीन के साथ आता है, बाकी जस्ट हार्डवेयर जो है वो ओके लेवल का है। इंटेल के पेंटियम प्रोसेसर का कैरी करते हुए ये अपने साथ मार्केट पे एंट्री मारता है, जिसके लिए आप लेनोवो कंपनी को लगता है कि सब कोई एक्साइटेड रहेंगे। तो आपकी मर्जी है, एंजॉय कीजिए। Xiaomi का Mi 11 Lite, इस बार Xiaomi को अपना 11 नंबर बहुत ही ज्यादा फेवरेट हो चुका है, क्योंकि Xiaomi इस बार अपने पोर्टफोलियो के अंदर Mi 11 Lite, Mi 11, Mi 11 Ultra, Mi 11 Pro, Mi 11X, Mi 11X Pro, बहुत सारे 11 11 11 ही आपको दिखाएगा। तो Xiaomi का 11 जो है वो लगता है Xiaomi के लिए लकी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मस्ती मजाक बहुत हो गया। तो Xiaomi का जो Mi 11 Lite है ये 4G पे भी आ रहा है, 5G पे भी आ रहा है। अब बात करते हैं जो 4G पे आएगा वो रहेगा चौबीस हजार रुपए स्टार्टिंग वेरिएंट, और जो 5G वाला आएगा वो चौंतीस हजार रुपए का रहेगा। 5G पे आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन का 765G और वहीं 4G पे आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन का 732G। इसके बाद बाकी चीजें की बात करते हैं तो लुक जो है वो सेम Mi 11 वाले कॉन्सेप्ट लाइन से लिया गया है और हार्डवेयर जो है वो भी काफी कुछ Redmi Note 10 Pro वाला ही मॉडल का ही है। तो ज्यादा एक्साइट होने की जरूरत नहीं है आपको कि कुछ एक्साइटिंग वाव फैक्टर मिलेगा। वीवो का iQoo 7, ये एक कमाल का फोन हो सकता है क्योंकि ये ऑलरेडी जनवरी 21 पे आ चुका है। कहां? चाइना पे, अपने होम कंट्री पे। अब देखना ये होगा कि अभी लेटेस्ट लीक के अकॉर्डिंग ये इंडिया पे डेब्यूट करने वाला है और 40,000 की प्राइस वैल्यू के साथ ये डेब्यूट करेगा। इसमें आपको दो वेरिएंट मिलेंगे, स्टार्टिंग वेरिएंट रहेगा आठ जीबी रैम एक सौ अट्ठाईस जीबी स्टोरेज के साथ, और जो टॉप वाला वेरिएंट जाएगा वो है बारह जीबी रैम और दो सौ छप्पन जीबी स्टोरेज। इसमें आपको ट्रिपल एट वाला फ्लैगशिप प्रोसेसर मिलता है, चार्जिंग सिस्टम मिलता है, 120 वॉट का फास्ट चार्जिंग मिलेगा, 4000 बैटरी के ऊपर। इस पे आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा, ट्रिपल कैमरा है और जो प्रैक्टिकली बहुत ही ज्यादा अच्छा है क्योंकि वीवो iQoo 7 पे जो तीन कैमरा का सेटअप है वो प्रैक्टिकली सक्सेसफुल सेटअप है। मेन कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, उसके बाद सेकंड कैमरा आपको मिलेगा 13 मेगापिक्सल का टेलीफोटो लेंस के लिए, यानी कि जूम करने के लिए। उसके बाद जो तीसरा कैमरा है वो है 13 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा। तो ये एक्चुअल कंप्लीट सेटअप है। माइक्रो कैमरा, डेप्थ कैमरा, दो दो मेगापिक्सल, चौवन्नी अठन्नी, ये काम वीवो iQoo ने नहीं किया है। और अगर वीवो iQoo अपने वादे पे खड़ा उतरता है और चालीस हजार पे अपना स्टार्टिंग वेरिएंट ला पाता है तो सभी चीज को ये किल कर देगा। जैसे कि रेडमी का फोन आने वाला है जो Mi 11 बोले, पोको बोले, एक्स बोले, उसे रियलमी का जो जीटी सीरीज का ट्रीट आ रहा है वो सबको किल कर देगा, क्योंकि चालीस हजार में ट्रिपल एट देना, इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देना, 120 वॉट की चार्जिंग टेक्नोलॉजी देना और कमाल का कैमरे सेटअप देना। एप्पल अगर आप फैन बॉय हैं या फैन गर्ल हैं एप्पल के लिए, तो आपके लिए एक और खुशखबरी है, वो ये है कि एप्पल पे आपको होली ऑफर देखने को मिलने वाला है और एप्पल का जो आईफोन 11 है उसकी स्टार्टिंग प्राइस हो जाएगी केवल 42,000 से, यानी कि चार जीबी रैम और सिक्सटी फोर जीबी स्टोरेज वाला आपको आईफोन 11 मिल जाएगा, जो ए ट्वेल्व बायोनिक चिप पे काम करता है और कुछ ओके ओके लेवल का आपको बैटरी मिल, मिलता है इसके अंदर, जैसे कि तीन हजार तीन सौ सत्तर एम एच की बैटरी, 15 वॉट की फास्ट चार्जिंग टेक्नोलॉजी, iOS 14.1 का सपोर्ट मिलता है। तो ये कैमरा सेटअप है। और कैमरा की बात करें तो दो बारह मेगापिक्सल का कैमरा मिलेगा, सेल्फी आपको मिलेगा सात मेगापिक्सल का, एच डी प्लस वाला डिस्प्ले है। So Apple is a okay okay phone. Amazfit का टी रेक्स प्रो जो है ये लॉन्च हो चुका है, बजट सेगमेंट पे लाया गया है, तेरह हजार इसकी वैल्यू है और ये जल्द ही इंडिया पे डेब्यूट कर सकता है। वैसे ये यूएस पे आया है और यूएस प्राइस कन्वर्सन के बाद इसकी वैल्यू बनती है तेरह हजार रुपए। ये एक मिलिट्री ग्रेड सर्टिफिकेशन के साथ आता है और इस, ये एक स्पोर्टिव पैटर्न वाला स्मार्ट वॉच है, तो काफी अच्छी बात है। ऐसे भी यूजर्स हैं या फिर बॉयज हैं जिनको स्पोर्ट्स वाला स्मार्ट वॉच यूज करने का मन करता था, बट उनके पास जेब में पैसे नहीं थे। अब बात करते हैं वन प्लस का जो स्मार्ट वॉच आया है, ये भी पंद्रह हजार रुपए पे आपको मिल जाएगा और इसमें कुछ कुछ ऑफर ट्रिक्स बाजी लगाया जाएगा, तो ये आपको तेरह हजार रुपए में भी मिल जाएगा। अब बात करते हैं इसमें क्या नया है। देखिए बेसिकली ये ओल्ड वाला ही है, उसका कॉस्मेटिक चेंज किया गया है, यूजर इंटरफेस नया किया गया है और कुछ खास वायो फैक्टर वाला चीज नहीं है, थोड़ी सी कंस्ट्रक्शन नया किया गया है और सॉफ्टवेयर को चेंज किया गया है बस। तो आप अगर वन प्लस फैन हैं तो ले लीजिए, बट मेरा सजेशन है कि अमेज़फिट का टी आर एक्स इससे ज्यादा बेटर है, स्पोर्टी पैटर्न का है। अगर आपको एक प्रीमियम क्लासिक लेवल का चीज चाहिए तो वन प्लस पे जाइए, स्पोर्टी अगर आप फैंसी बॉय हैं तो फिर उस पे जाइए।
रियलमी का स्मार्ट स्केल, यानी कि चुपचाप बोला जाए तो एक वेट मशीन है जिसमें स्मार्ट टेक्नोलॉजी को इनहेंस करके इंटीग्रेट किया गया है। कुछ एलईडी डिस्प्ले दिए गए हैं, आपके बॉडी वेट को ये कैप्चर करके रखता है। रियलमी हेल्थ ऐप से आप इसे सिंक्रोनाइज कर सकते हैं और आपके बाकी चीज को भी, बॉडी फैट्स वगैरह को भी ये डिटेक्ट करता है। तो उस हिसाब से अगर ओवरऑल फीचर्स के देखें तो इसकी प्राइस है पंद्रह हजार, सॉरी पंद्रह सौ रुपए। वैसे ये 1500 जस्ट ओके ओके है, बट 1200 रुपए पे अगर ये आता तो ज्यादा बेटर डील हो सकता था, बट कंपनी को भी तो प्रॉफिट कमाना है, तो कंपनी इसे 1500 रुपए में लाके दिया है आपको। मोटोरोला का मोटो जी फिफ्टी, अगर इस साल की बात करें तो मोटो वाला जो कंपनी है लेनोवो का सब ब्रांड बन चुका है अब। अब ये 2021 में काफी एग्रेसिव हो चुका है, काफी अच्छी अच्छी फोन्स अच्छी हार्डवेयर के साथ लॉन्च कर रहा है। बट सेट पार्ट ये है कि ये केवल चाइना पे लॉन्च कर रहा है। जैसे ही ये इंडिया पे आता है इसकी प्राइस वैल्यू बेकार हो जाती है। अच्छी हार्डवेयर वाले फोन को ये यहाँ ला नहीं रहे हैं इंडिया पे, यूरोप मार्केट पे जरूर ला रहा है बट इंडियन मार्केट के लिए नहीं ला रहा है। तो अब बात करते हैं मोटो जी फिफ्टी। ये मोटोरोला की तरफ से आने वाला 5G phone रहेगा। इसमें आपको स्नैपड्रैगन का नया लॉन्च हुआ वाला बजट सेगमेंट का 5G processor मिलेगा, जो कि है स्नैपड्रैगन 480 5G, 5000 battery, 18 watt charging, 48 megapixel main camera, बाकी चौवन्नी अठन्नी कैमरा दो दो मेगापिक्सल, सेल्फी है 8 मेगापिक्सल, डिस्प्ले है एच डी प्लस, और इसमें आपको स्टॉक एंड्रॉइड मिलेगा एंड्रॉइड 11 के साथ। लीक प्राइस के अकॉर्डिंग इसकी प्राइस बनती है फोर्टीन थाउजेंड रुपीज। तो ये जस्ट ओके ओके फोन है, बट आपको मार्केट पे और भी ज्यादा ऑप्शंस मिल जाएंगे अगर आप थोड़े दिन और रुकते हैं तो। अब आगे बढ़ते हैं। अभी वीडियो के दौरान रियलमी का लॉन्च इवेंट चल रहा है, वो ये है कि Realme 8 सीरीज आ रहा है और इस 8 सीरीज पे आपको कुछ नहीं नया मिलेगा, बस कंपनी आपको बेवकूफ बना रहा है। कहने का मतलब ये है कि जो पिछले साल का Realme 7 Pro था उसमें आपको मिला है स्नैपड्रैगन 720G processor, same यही प्रोसेसर आपको मिलेगा Realme 8 Pro पे। तो प्रोसेसर में कुछ चेंज नहीं किया गया है। और ओप्पो कंपनी का डिजाइन को चोरी कर लिया है क्योंकि उसी का ही ब्रांड है रियलमी। तो ये जो बड़ा सा डेयर टू लिव लिखा है, पीछे कैमरा बम्प है, ये ओप्पो के रेनो वाले सीरीज को चोरी करके बना दिया गया है। अब बात करते हैं रियलमी का 8। तो Realme 8 जो है ये भी थर्ड क्लास हार्डवेयर के साथ आ रहा है। इसमें आपको मिलता है हीलियो का जी नाइंटी फाइव वाला प्रोसेसर, जो ओके ओके है, बट जिस प्राइस पे ये एंट्री मारने वाला है उस प्राइस के अकॉर्डिंग बेकार है। ये प्रोसेसर अगर रियलमी अपने Realme 8i पे लॉन्च करता तो एक बार बेनिफिटेबल था। अब बात करते हैं इस पे एक टॉप नॉच सीक्रेट वेरिएंट आ सकता है। उस सीक्रेट वेरिएंट में आपको मिलेगा रियलमी का 8 Pro 5G और उस 5G पे आपको मिल सकता है स्नैपड्रैगन का 750G processor, और जिसकी प्राइस जा सकती है अट्ठाईस हजार रुपए।
तो 750G अट्ठाईस हजार बहुत ही ज्यादा ओवर प्राइस्ड है। अगर आपको 750G ही चाहिए 5G connectivity तो आप Mi 10i लें जो कि इक्कीस हजार से स्टार्ट होता है। अब कंपनी इस पे टीस कर रहा है 108 मेगापिक्सल। अगर कंपनी इस 108 मेगापिक्सल को 8K video recording open करके देता है तब आप बोलेंगे कि ये एक्चुअल 108 मेगापिक्सल है। अदरवाइज जो Mi 10i है 5G वाला उसमें 108 मेगापिक्सल मिलता है और 8K video recording मिलता है 30 FPS पे। लेकिन यही 108 मेगापिक्सल आपको दिया गया है किसमें, Redmi के Note 10 Pro Max series पे, लेकिन 8K video recording नहीं है, केवल 4K video recording पे इसे डाउनग्रेड किया गया है इस कैमरा को। तो कंपनियां ये टीस करती है कि हम नंबर ऑफ मेगापिक्सल्स दे रहे हैं, बट कितनी क्वालिटी प्रोवाइड करती है ये नहीं है। अब बात करते हैं इस पे और एक इनहेंस फीचर की, जो कि है थर्ड क्लास लेवल का बैटरी दिया गया है 4300 mAh का Realme 8 पे, और Pro वाले पे आपको मिलता है केवल 4500 mAh battery. और Realme 8 आता है 30 वॉट की फास्ट चार्जिंग, Realme 8 Pro आता है 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग। 3.5 mm जैक हटा दिया गया है और जो टॉप वाला मॉडल है उसमें आपको मेमोरी कार्ड भी नहीं मिलेगा। तो बस यही है, out of the box Realme UI 2.0 मिलेगा एंड्रॉइड 11 के ऊपर। अब मैं आपको प्राइस भी बता देता हूं। Realme 8 का जो थर्ड क्लास प्राइस है वो है पंद्रह हजार रुपए स्टार्टिंग प्राइस, और 8 Pro जो आपको मिलने वाला है कमाल के प्राइस पे वो है बीस हजार रुपए। तो बहुत ही ज्यादा ओवर प्राइस्ड फोन है। केवल इस पे दो चीज अच्छी हैं, एक तो 65 वॉट की चार्जिंग दी जा रही है और एटलीस्ट एक मॉडल, भले ओवर प्राइस है बट एटलीस्ट एक मॉडल इनके पोर्टफोलियो पे 5G के साथ लॉन्च होगा। बाकी कोई भी चीज अच्छा नहीं है। सबसे पहली बात, ये जो एड बाजी है डेयर टू लीव, इतने बड़े बड़े सा, ये टीवी एड करने के लिए हम फोन परचेस नहीं कर रहे हैं, हम फोन को यूज करने के लिए परचेस कर रहे हैं। तो कंपनियां नॉनसेंस जैसे काम करती हैं। चलिए आगे बढ़े, रेडमी सीरीज लीजिए या फिर रियलमी फालतू है, बर्बाद कंपनी, मोटोरोला लीजिए और कोई ब्रांड लीजिए, छोड़िए हटाइए फालतू कंपनी की। वीवो का iQoo Z3, ये जो फोन है ये एक कंप्लीट रीब्रांड फोन है विथ गेमिंग एनहेंसमेंट के साथ। अब मैं बताता हूं ये कौन से मॉडल का रीब्रांड वेरिएंट है। ये है वीवो का V20 Pro जो फोन आया था उसी को रीब्रांड किया गया है। अब रीब्रांड करने के लिए कंपनी इसमें दो ही चीज चेंज किया है, वो ये है कि एक तो इसमें लिक्विड कूलिंग आपको दे दिया जाएगा, पहला चीज। दूसरा चीज है Vivo V20 Pro पे आपको मिलता है 765G processor, उसे हटा दिया गया है, अब उसके जगह डाला गया है 768G। बाकी camera, look, build quality, battery का mAh, charging capacity सब कुछ सेम है। और इसकी प्राइस बनती है थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज, क्योंकि वो वाला फोन आपको Vivo V20 Pro मिलता है बीस हजार रुपए पे। अब पंद्रह हजार कंपनी आपसे चार्ज करने वाला है केवल लिक्विड कूलिंग टेक्नोलॉजी 768 इस स्नैपड्रैगन के लिए।
Xiaomi का Mi 11 Ultra जो 29 तारीख को लॉन्च होने वाला है, इसमें सैमसंग का न्यूली लॉन्च्ड कैमरा सेंसर है आईसोसेल वाला GN2। ये कैमरा सेंसर साइज है 50 मेगापिक्सल का, जो कि लार्ज अपर्चर के साथ आता है। अब देखना ये होगा कि कंपनी तो काफी बड़ी टीज करती है, बट इन हैंड फील्ड पे ये कितनी अच्छी आउटपुट दे पाता है as a low light photography और अ वीडियो रिकॉर्डिंग। लेनोवो का Legion 2 Pro, ये लेनोवो की तरफ से आने वाला सेकंड गेमिंग फोन है और इसे कंपीट करना होगा करंट मार्केट जो एथोराइज्ड प्लेयर है, जैसे कि जेटी, जेटी का नूबिया रेड मैजिक 6, आसूस का ROG phone 5, Xiaomi का ब्लैक शार्क 4। तो पिछले साल तो ये एक ओके ओके सेल कर पाया था। अब देखना ये होगा क्या ये इस साल इन अपने कॉम्पिटिटर को बीट करता है या इस साल भी फुस निकल जाता है। और एक नया डिटेल आ चुका है iPhone 13 का, इसमें आपको LTPO वाला एमोलेड डिस्प्ले मिलेगा और इस बार iPhone 13 का प्राइस होने वाला है एक लाख नौ हजार नौ सौ नब्बे रुपए। ये स्टार्टिंग वेरिएंट है iPhone 13 का, मतलब 13 प्रो वाले का। प्लेन वाला iPhone 13 तो थोड़ा सा चीप ही आएगा। तो आप अगर लखपति आदमी हैं तो आईफोन का वेट कीजिए और नया फोन को एंजॉय कीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, वन प्लस नाइन सीरीज भी लॉन्च हो चुका है। इतनी कमाल की प्राइस रखी है माशाअल्लाह। वन प्लस का कुछ दिन पे ही, अगले नेक्स्ट दो साल पे ही ये सैमसंग और एप्पल बन जाएगा। तो अब बात करते हैं इस पे वन प्लस नाइन आर आया है, वन प्लस नाइन, नाइन प्रो आया है। नाइन प्रो से शुरू करते हैं। नाइन प्रो का स्टार्टिंग वेरिएंट आता है सिक्सटी फाइव थाउजेंड रुपीज, कमाल के प्राइस है, एक तालिया हो जाए। वन प्लस नाइन जो है वो है पचास हजार रुपए स्टार्टिंग प्राइस और वन प्लस नाइन आर जो है वो है चालीस हजार रुपए प्राइस के साथ। स्नैपड्रैगन 870 मिलता है आपको नाइन आर पे, वहीं नाइन और नाइन प्रो में ट्रिपल एट प्रोसेसर मिलता है। तीनों ही फोन पे आपको 65 वॉट की फास्ट चार्जिंग सिस्टम मिलती है, सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है और ऑक्सीजन ओएस मिलता है एंड्रॉइड 11 के ऊपर। अब बात करते हैं डिफरेंस क्या दिया गया है। डिफरेंस ये है कि कैमरा पे वन प्लस नाइन प्रो पे आपको हैसल ब्रांड की तरफ से आने वाला क्वाड रियर कैमरा सेटअप मिलता है, जो कि 50 मेगापिक्सल और 48 मेगापिक्सल दो बड़े सेंसर है, बाकी तो चवन्नी अठन्नी है। अब बात करते हैं वन प्लस नाइन में भी आपको हैसल ब्रांड वाला कैमरा मिलता है, लेकिन इसमें तीन कैमरा है। मेन कैमरा ही बस अच्छा है, बाकी second third okay okay level वाला है। अब बात करते हैं वन प्लस नाइन आर का, तो इसमें कोई हैसल ब्रांड नहीं है, नॉर्मल कैमरा दिया गया है जो आता है मार्केट पे 48 64 वही वाला, बस वही कहानी है इस पे। और सेल्फी तीनों ही मॉडल पे 16 मेगापिक्सल पे स्ट्रिक्ट कर दिया गया है और तीनों फोन का कैमरा जो है वो 4K 60 FPS पे ही रिकॉर्ड करता है, 8K enable नहीं किया गया है। शायद फ्यूचर पे सॉफ्टवेयर OTA updates के थ्रू कंपनी कर दे। बाकी अब बात करते हैं सबसे टॉप वाला जो मॉडल है वन प्लस नाइन प्रो, इस पे आपको LTPO वाला डिस्प्ले मिलता है 120 हर्ट्ज के ऊपर।
और जो वन प्लस नाइन are है उसमें 90 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिलता है और वन प्लस नाइन पे आपको 120 हर्ट्ज का डिस्प्ले मिलता है। तो बस यही कॉम्बो पैकेज है जिसके लिए कंपनी आपसे पैंसठ हजार तक चार्ज कर रहा है। वीवो का एक्स सिक्सटी सीरीज जो है ये भी इंडिया पे बस आ ही गया है, मान के चलिए आप। तो अब वीवो का एक्स सिक्सटी जो है वो आता है स्नैपड्रैगन के 870 के साथ। अब जो इसका टॉप वेरिएंट है प्रो वाला वो आएगा ट्रिपल एट वाले प्रोसेसर के साथ। प्रोसेसर डिफरेंस किया गया है, कैमरा पे डिफरेंस किया गया है। इस पे आपको लाइका का कैमरा सेंसर मिलता है जो कि गिम्बल सेटअप मैकेनिज्म के साथ आता है। OIS भी दिया गया है, जाइस ऑप्टिक्स का भी सपोर्ट दिया गया है। बहुत सारे ऐसे इंप्रूव्ड फीचर हैं और Origin OS out of the box के साथ आता है। और एक ये ट्रूली फ्लेक्सिव फोन है विद कैमरा इनहेंसमेंट। Xiaomi का ब्लैक शार्क 4 सीरीज भी कल लॉन्च हो चुका है। इसमें दो मॉडल कंपनी लाके दिया है, ब्लैक शार्क 4 स्नैपड्रैगन 870 के ऊपर, ब्लैक शार्क 4 प्रो जो है वो स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट प्रोसेसर के ऊपर। इस पूरे फोन पे कमाल की बात केवल एक ही है, वो ये है कि 4500 एम एच बैटरी को आपको 120 वॉट के चार्जिंग कैपेसिटी के साथ चार्ज करने का बेनिफिट मिलेगा। ये एक प्लस पॉइंट है। बाकी तो गेमिंग फोन है, वही है जो होना चाहिए। इस साल का फ्लैगशिप प्रोसेसर लगा दिया गया है और कुछ नहीं है, थोड़े थोड़े इनहेंसमेंट ट्विक करके आपको दे दिया गया है। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आ गया है तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। आप मुझसे कहीं भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कोई भी वेबसाइट पे चले जाइए, वहां मैं मिल जाऊंगा, कमेंट सेक्शन पे देख जाऊंगा। और आप मेरे अगले वीडियो का वेट करें। तब तक के लिए thank you, have a nice day.